उलम्पिया में जीसस की मूर्थी प्राचीन विश्व के साथ अजूबों में एक है इस मूर्थी को प्राचीन ग्रीक के मूर्थिकार फिडायस ने 432 इसापूर में बनाना सुरू किया था और लगबग 12 साल की कड़ी मेहनत के बाद इसका निर्मान पूरा किया वर्तमान समय में यह मूर्थी हमारे बीच मौजूद नहीं है कहा जाता है कि 475 इसापूर में यह मूर्थी जलकर नश्ट हो गई थी जीसस को प्राचीन ग्रीक के देवताओं का राजा माना जाता है प्राचीन ग्रीक में ओलम्पिक खेल जीसस देवता के समान में आयोजित किया जाता था प्राचीन ओलम्पिया सहर में देवता जीसस के समान में एक मंदिर का निर्मान किया गया था जो दो नदियों के बीच इस्तित एक छोटे से जंगल में बना हुआ था 432 इसा पूरु के आसपास मंदिर में देवता जीसस की मुर्ती बनाने के लिए ग्रीक के सबसे प्रसिद्ध मुर्तिकार फिडायस ओलंपिया पहुँचे फिडायस ने मुर्ती के बगल में अपनी वर्क्सप के अस्थापना की जिसमें मुर्ती के हिस्से बनाना सुरू कर दिये 12 साल की मेहनत के बाद जब मुर्ती बनकर तयार हुई तो उसकी खुबसूर्ती और भव्यता को देखकर हर कोई हैरान हो गया मुर्ती में जीसस को बैठी हुई आवस्ता में देखा गया था मुर्ती की उचाई लगवक 42 फिट थी मुर्ती का जादातर हिस्सा लकडी का बना हुआ था जिसे हाथी दंत और अन चीजों के द्वारा कवर किया गया था चेहरा और पैर हाथी दंत के बनाये गये थे जीसेस के मुर्ती के सर पर चांदी की बनी एक जैतून की माला पहनाई हुई थी उनका सिनहासन बेहत किम्ती रतनों से बनाया हुआ था सिनहासन पर पौरानिक कथाओं में वर्णित द्रिश्य को चित्रित किया गया था मुर्ती के पैरों के आगे एक कुंड बनाया गया था जिसमें जैतून का तेल भरा हुआ था यह इसलिए किया गया था ताकि ओलम्पिया के नम जलवाईयों में हाती दंच से बने हुए हिस्सों में दरार ना आ जाए इसके सिवाई सकुंड की वज़ा से प्रकास परिवर्ति थोकर मुर्ती पर पड़ता था जो इसकी भवेता को और बढ़ा देता था 392 इस्वी तक ग्रीस पर रोमन समराज का राज हुआ करता था जो की इसाई धर्म को मानते थे उन्हें ओलम्पिक खेलों को बंद करवा दिया क्योंकि यह एक गयर इसाई देवता जिसस के सम्मान में खेला जाता था इसके सिवाय उन्होंने इसे मुर्ती पूजा से भी जोड़ा 392 इस्वी के बाद जिसस की मुर्ती के साथ क्या हुआ इसका कोई सपस्ट उलेख नहीं मिलता कहा जाता है कि जब 426 इस्वी में थियो डोसियस राजा ने सभी गयर इसाई मंदिरों को नस्ट करने का आदेश दिया था तब इस मुर्ती को नस्ट कर दिया गया हो कुछ अभी लेखों से यह पता चलता है कि लैसस नाम का एक यूनानी व्यक्ती इसे अपने सहर ले गया जहां 475 इस्वी में एक बड़ी आग में यह मुर्ती नस्ट हो गए पुरा तत्विक खोजों से मंदिर का घेरा तेल का कुंड और फेडायस की वर्क्सॉप तो खोज लिया गया है पर देवताओं के राजा जीसस की मुर्ती का कोई भी अंस नहीं मिला तो इसी के साथ आज का यह अपिसोड समाप्त होता है हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए अजूबे के साथ तब तक के लिए धन्यवाद